Hello everyone, welcome back to my channel Chem Talks by Pooja Malik. Last quick revision series में हमने Biomoecules के वीडियो को कवर किया था एंड उसके इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स जैसे कार्बोहाइड्रेट्स, प्रोटीन्स, न्यूक्लिक एसिड्स, इन सबको डिटेल में अच्छे से समझा था एंड उसकी सारी रिएक्शंस एंड ऑल भी कवर की थी। आपको इस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपने अब तक ये वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज़ आप वीडियो को वॉच कीजिए। एंड अब हम डिस्कस करेंगे Biomoecules के कुछ इंपॉर्टेंट previous year questions. आप इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कीजिए वीडियो देखने के बाद एंड आपका जो कॉन्सेप्ट है वो बिल्कुल क्लियर हो जाएगा एंड इस चैप्टर में आपको फुल स्कोर मिलना ही है। ओके, चलो अब हम इसमें डिस्कस करेंगे इसमें किस तरह के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं एंड एग्जाम में आपको उन क्वेश्चंस को किस तरह से अटेम्प्ट करना है। ठीक है, तो kindly watch the video and subscribe to my channel. और अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, यूजफुल लगता है, please like it. Let's start with the video. The first question which has been asked is, what is essentially the difference between alpha form of glucose and beta form of glucose? Explain. So, glucose के लिए जैसा कि हम स्टडी करते हैं उसकी दो फॉर्म्स एग्जिस्ट करती हैं, एक होती है अल्फा फॉर्म और एक होती है बीटा फॉर्म। अब उसने पूछा है कि इनके बीच में डिफरेंस क्या होता है, तो सबसे पहले आप इसके डिफरेंस को एक्सप्लेन करेंगे and then through a diagram और you can show the structure of these two compounds. उससे जो आपका आंसर होता है वो अट्रैक्टिव लगता है और लगता है कि आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। ठीक है, तो आप इसमें मेंशन करेंगे कि दो फॉर्म्स होती हैं, दोनों ही साइक्लिक हेमिएसिटल फॉर्म्स होते हैं, बट उनमें जो डिफरेंस होता है वो होता है सी वन कॉन्फ़िगरेशन पे। अगर हम इसका सी वन कार्बन यानी कि जो कार्बन पहले एल्डिहाइडिक ग्रुप था वो अब कन्वर्ट हो गया है, ठीक है, उसके ऊपर हाइड्रोक्सिल ग्रुप आ गया है, उसी की वजह से दो फॉर्म्स एग्जिस्ट करती हैं, alpha form and beta form. Alpha form में इस कार्बन पे जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है वो टुवर्ड्स राइट होता है एंड बीटा फॉर्म में जो ये हाइड्रोक्सिल ग्रुप होता है वो टुवर्ड्स लेफ्ट होता है। ठीक है, यही इनका मेन डिफरेंस है। एंड जिस कार्बन पे ये डिफरेंस क्रिएट हो रहा है उस कार्बन को हम बोलते हैं एनोमेरिक कार्बन एंड इसीलिए इन दोनों forms alpha and beta forms को हम बोलते हैं एनोमर्स। सो जैसे कि आप सॉल्यूशन में देख सकते हैं, आपको इसे इस तरह से रिप्रेजेंट करना है, सॉल्यूशन एक्सप्लेनेशन देना है एंड देन स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। See, glucose exist in two forms. The two cyclic hemiacetal forms of glucose differ only in the configuration of the hydroxyl group at C1, that is first carbon, called anomeric carbon. These are called anomers. तो आप उसके बाद इसका स्ट्रक्चर बना के इस आंसर को कंप्लीट कर सकते हैं। Okay, second question, write structure of product obtained when glucose is oxidized with nitric acid. देखो, जब हमने ग्लूकोज के स्ट्रक्चर को स्टडी करने की कोशिश की थी तो उसमें हमने बहुत सारी रिएक्शंस को स्टडी किया, देन उसके स्ट्रक्चर को इल्यूसिडेट किया था। उसमें से एक रिएक्शन ये होती है कि जब हम ग्लूकोज को ऑक्सीडाइज करते हैं नाइट्रिक एसिड के साथ तो क्या फॉर्म होता है। सो, इस रिएक्शन में सैक्रिक एसिड फॉर्म होता है एंड इसमें आप रिएक्शन मेंशन कर सकते हो, स्ट्रक्चर्स ड्रॉ करके ग्लूकोज का स्ट्रक्चर बनाइए, देन लिखिए कि एच एन ओ थ्री के साथ रिएक्ट करने के बाद क्या फॉर्म होता है, सैकरिक एसिड। सैकरिक एसिड में क्या होता है, जो एल्डिहाइड ग्रुप है वो भी कार्बोक्सिलिक में रिड्यूस हो जाता है एंड जो प्राइमरी हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो भी कार्बोक्सिलिक एसिड में रिड्यूस हो जाता है। सो आप देख सकते हैं स्ट्रक्चर इमेज में, ठीक है। Third question, define glycosidic linkage. Glycosidic linkage क्या होता है? देखो, जब दो मोनोसेकेराइड यूनिट्स ऑक्सीजन एटम के थ्रू एक दूसरे से जुड़ी होती है उसको हम बोलते हैं ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। जैसे हम किसी डाइसैकेराइड का एग्जाम्पल लें, फॉर एग्जाम्पल सुक्रोज, तो इसके अंदर जो दो डाइसैकेराइड यूनिट्स होती हैं वो होती हैं ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज। तो ये दोनों जब जुड़ती हैं तो इनके बीच में एक ऑक्सीजन एटम के थ्रू लिंकेज होता है, उसी लिंकेज को हम क्या बोलते हैं, ग्लाइकोसिडिक लिंकेज। सो आप देखिए सॉल्यूशन को आप कैसे लिखेंगे, definition and then example. A linkage between two monosaccharide units through oxygen atom is called glycosidic linkage. Example in sucrose, two disaccharide units are glucose and fructose joined by glycosidic linkage. Okay. Now question number 4, what is invert sugar? अब इन्वर्ट शुगर क्या होता है? देखो, जब हम किसी शुगर का हाइड्रोलाइसिस कर रहे हैं एंड हाइड्रोलाइसिस होने के बाद जो उसका रोटेशन है वो चेंज हो जाए। फॉर एग्जाम्पल दो साइन होते हैं रोटेशन के, plus and minus. Plus sign कब हम डोनेट करते हैं? जब डेक्स्ट्रो रोटेटरी होता है एंड माइनस जब लेवियो रोटेटरी होता है। तो क्या होता है, जब हम सुक्रोज का हाइड्रोलाइसिस करते हैं तो उस केस में रोटेशन चेंज हो जाता है, डेक्स्ट्रो से लेवी हो जाता है, दैट इज प्लस से माइनस साइन हो जाता है एंड इसी को बोलते हैं इन्वर्जन। क्योंकि ये सुक्रोज शो कर रहा है तो इसलिए उसको हम बोलते हैं इन्वर्ट शुगर, ठीक है। तो आप इसको लिख सकते हैं, when hydrolysis of sucrose brings about a change in the rotation of sugar, that is sign of rotation changes from dextro to levio, product is called invert sugar. Okay, now moving on to next question, define oligosaccharides. अब हमने तीन तरह के सैकराइड्स को क्लासिफाई किया था, शुगर को जो क्लासिफाई किया था वो तीन तरह से किया था, मोनोसेक्राइड्स, ओलिगोसेक्राइड्स एंड पॉलीसेक्राइड्स। मोनोसेक्राइड्स वो कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जो हाइड्रोलिसिस के बाद एक सैकराइड यूनिट को जनरेट करते हैं। ओलिगोसेक्राइड वो होते हैं जो हाइड्रोलिसिस के बाद 2 से अप टू 10 सैकराइड यूनिट्स को जनरेट करते हैं एंड पॉलीसेक्राइड्स वो होते हैं जो मोर देन 10 सैकराइड यूनिट्स को जनरेट करते हैं, ठीक है। So carbohydrates that yield 2 to 10 monosaccharide units on hydrolysis are called oligosaccharides. Example are sucrose, maltose, lactose. Okay.
Now question number six. देखो जो क्वेश्चन नंबर सिक्स है वो एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन का एग्जाम्पल है एंड ये 2020 में पूछा गया था। सो, देखते हैं। सबसे पहले आप क्वेश्चन को पूरे अच्छे से क्लियरली बच्चों रीड करो एंड then उसके बाद जो रिस्पेक्टिवली क्वेश्चंस पूछे गए हैं उनका आपको आंसर करना है। सो, देखते हैं पैराग्राफ में ये क्या कह रहा है। See, After watching a program on TV about the presence of carcinogens, that is cancer causing agents, potassium bromate and potassium iodate in bread and other bakery products, Rupali, a class 12 student, decided to make others aware about the adverse effects of these carcinogens in foods. So एक टीवी में रूपाली ने क्या देखा कि कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो हमारे फूड में प्रेजेंट होते हैं, बेसिकली बेकरी प्रोडक्ट्स में, ब्रेड में, जो हमें हार्म करते हैं, they can be cancer causing. So उसने ये देखा एंड उसको लगा कि मुझे सबसे इस बारे में डिस्कस करना चाहिए, उनको अवेयर करना चाहिए। She consulted the school principal and requested him to instruct the canteen contractor to stop selling sandwiches, pizzas, burgers and other bakery products to the students. The principal took an immediate action and instructed the canteen contractor to replace the bakery products with some protein and vitamin-rich food like fruits, salads, sprouts, etc. The decision was welcomed by the parents and the students. So, ये सोचने के बाद उसने अपनी प्रिंसिपल को कंसल्ट किया एंड बोला कि आप प्लीज़ कैंटीन वाले को इंस्ट्रक्ट करो कि वो कोई भी ऐसी bakery products like pizza, burgers ये सब ना सेल करे कैंटीन में, बल्कि कुछ energy giving foods, nutrient rich foods, इन सबको सेल करना स्टार्ट करे। और एकदम से ये डिसीजन प्रिंसिपल ने इम्पोज भी किया एंड जो स्टूडेंट्स एंड पेरेंट्स थे उन्होंने भी इस डिसीजन को सपोर्ट किया। तो अब देखते हैं इससे रिलेटेड क्या क्वेश्चन है। First question asked was, what are the values displayed by Rupali? यानी इस पैराग्राफ के थ्रू आपको क्या समझ में आया कि रूपाली ने किस तरह की वैल्यूज को, कैरेक्टरिस्टिक्स को डिस्प्ले किया। तो देखो, उसने सबसे इंपॉर्टेंटली एक रिस्पॉन्सिबल सिटीजन का रोल प्ले किया। She was aware कि क्या हो रहा है। जैसे ही उसे लगा कि कोई चीज़ गलत हो रही है तो उसने एक फर्म डिसीजन लिया कि मुझे इसकी तरफ कोई एक्शन लेना चाहिए। So she was caring also, responsible also, she was concerned about other people. तो ये कुछ वैल्यूज हैं जिसको आपको मेंशन करना है। जनरली टू वैल्यूज आपको मेंशन करनी होती है अगर वन मार्क में क्वेश्चन पूछा है। सो आप इसको ऐसे रिप्रेजेंट कर सकते हो। She displays the characteristics of a responsible citizen. She is socially alert and is concerned about the other people. Okay, now second question जो इस पैराग्राफ से पूछा था, which polysaccharide component of carbohydrates is commonly present in bread? यानी कि कौन सा कार्बोहाइड्रेट का कंपोनेंट ब्रेड में प्रेजेंट होता है या बेकरी प्रोडक्ट्स में प्रेजेंट होता है। सो वो स्टार्च होता है, ठीक है। स्टार्च क्या होता है? एक पॉलीसैकेराइड होता है जो ब्रेड में प्रेजेंट होता है। Okay, Third question, write the two types of secondary structure of proteins. क्योंकि यहाँ पे कार्बोहाइड्रेट्स की बात हो रही है, देन प्रोटीन्स की भी बात हुई, विटामिन्स की भी बात हुई, तो उस पैराग्राफ से रिलेटेड हमने पूछा कि भाई दो स्ट्रक्चर्स बताओ प्रोटीन के कौन से होते हैं जो सेकेंडरी स्ट्रक्चर होते हैं। सो हमने दो स्ट्रक्चर्स को पढ़ा है secondary, first alpha helix structure and then second is beta pleated sheets. Okay, fourth question पूछा था two example of water soluble vitamins. अब विटामिन्स को दो तरह से क्लासीफाई किया जाता है, water soluble vitamins and fat soluble vitamins. Water soluble vitamins के एग्जाम्पल हैं vitamin B, vitamin C, okay, and fat soluble fat soluble vitamins के एग्जाम्पल हैं vitamin A, D, E, K. Okay, now next part. So इसमें चार पार्ट पूछे गए थे सिक्स क्वेश्चन में एंड ये एक वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन था एंड ये क्वेश्चन बहुत ईजी और बहुत ही सिंपल होते हैं, बस आपको रीड करना है और करेक्ट आंसर को मेंशन करना है। Okay, now moving on to seventh question, what is the difference between a nucleotide and nucleoside? तो एक न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड के बीच में क्या डिफरेंस होता है? जो न्यूक्लियोसाइड होता है उसके अंदर एक बेस एक और एक पेंटोज शुगर प्रेजेंट होता है, है ना। बट न्यूक्लियोटाइड में बेस और पेंटोज शुगर के अलावा एक फॉस्फोरिक एसिड ग्रुप भी प्रेजेंट होता है। सो, इन दोनों के बीच में जो मेजर डिफरेंस है वो यही है that a nucleoside contains a base and sugar and a nucleotide contains base, sugar and also a phosphoric acid unit. ठीक है जी। Now eighth question, why amino acids behave like salts rather than simple amines और कार्बोक्सिलिक एसिड्स? इसका क्या रीजन है कि जो अमीनो एसिड्स होते हैं वो सॉल्ट्स की तरह बिहेव करते हैं, ना कि सिंपली अमीनो एसिड्स की तरह और कार्बोक्सिलिक एसिड्स की तरह। ओके, सो देखो क्या होता है, अमीनो एसिड जो होते हैं उसमें दोनों ग्रुप साथ में प्रेजेंट है, है ना। उसी अमीनो एसिड के अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप भी प्रेजेंट है और अमीनो ग्रुप भी प्रेजेंट है। तो जब एक्वस सॉल्यूशन में हम अमीनो एसिड को लेते हैं तो क्या होता है, कार्बोक्सिलिक जो ग्रुप होता है सी ओ एच, उसके पास एक एच प्लस प्रेजेंट होता है, तो वो एक्वस सॉल्यूशन में अपने प्रोटॉन को लूज कर देता है। जबकि जो एन एच टू होता है that is amino group present होता है अमीनो एसिड में, उसके पास नाइट्रोजन पे एक लोन पेयर है, वो लोन पेयर इस प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है, तो नाइट्रोजन इसको एक्सेप्ट कर लेता है। ठीक है, तो बेसिकली सेम मॉलिक्यूल के अंदर एक तो पार्ट है जो प्रोटॉन को डोनेट कर रहा है और एक पार्ट प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर रहा है, तो इसमें दोनों चार्ज साइमल्टेनियसली जनरेट हो जाते हैं, positive charge and negative charge. यही रीजन होता है कि अमीनो एसिड्स सॉल्ट की तरह बिहेव करते हैं एंड इनको ज्विटर आयन भी बोला जाता है। सो, आप इसके एग्जाम्पल यहाँ पे देख सकते हैं कि किस तरह से ये प्रोटोनेशन होता है। आप देखो जैसे ओ एच की जगह ओ माइनस आ गया एंड एन एच टू की जगह एन एच थ्री प्लस हो गया, तो एन एच टू ने उस प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लिया। ओके, सो इसको आप लिख सकते हो, amino acids behave like salts because they contain both acidic and basic groups. In aqueous solution, carboxylic group can lose a proton and amino group can accept a proton, forming zwitterion and thus behave as salts. Okay. So ये हो गया eighth question. Question number 9, the two strands of DNA are complementary to each other, why? So जो डीएनए के दो स्ट्रैंड्स होते हैं हम उनको आइडेंटिकल बोलने की जगह कॉम्प्लीमेंट्री क्यों बोलते हैं? देखो इसका रीज़न ये है कि जो दो डीएनए के स्ट्रैंड्स होते हैं उनके बीच में जो बेसिस की बॉन्डिंग होती है वो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, एंड ये नहीं है कि कोई भी बेस किसी भी बेस के साथ हाइड्रोजन बॉन्डिंग के थ्रू पेयर्ड होगा। जो ये पेयरिंग होती है थ्रू हाइड्रोजन बॉन्डिंग ये पर्टिकुलर पेयर्स के बीच में होती है। जैसे इसमें चार बेसेस होते हैं डीएनए में, adenine, thymine, guanine and cytosine. So it is fixed कि जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है एडेनिन थाइमिन के साथ फॉर्म करता है एंड साइटोसिन गुआनिन के साथ फॉर्म करता है। इसी तरह से दो स्ट्रैंड्स एक दूसरे के क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट्री। सो इसको आप ऐसे लिख सकते हो, The two strands of DNA are said to be complementary to each other because hydrogen bonds are formed between specific pairs of bases. Adenine forms hydrogen bonds with thymine, whereas cytosine forms hydrogen bonds with guanine. Okay. Moving on to the 10th question. Write down the reaction of glucose which indicates that carbonyl group is present as an aldehydic group in the open structure of glucose. तो यहाँ पे वो पर्टिकुलरली वो रिएक्शन पूछ रहा है जिससे ये पता लगता है कि ग्लूकोज में जो कार्बोनिल ग्रुप है वो एल्डिहाइडिक ही है, ना कि कीटोन। तो जब हमने ग्लूकोज का स्ट्रक्चर इल्यूसिडेशन किया था तो हमने नंबर ऑफ रिएक्शंस पढ़ी थी जिससे स्ट्रक्चर कंफर्म हुआ था। उन्हीं में से एक रिएक्शन ऐसी थी जो ये कंफर्म करती थी कि जो कार्बोनिल ग्रुप है वो एल्डिहाइड ही है, कीटोन नहीं है। सो वो रिएक्शन कौन सी थी, देखो जब हमने ग्लूकोज को रिएक्शन कराया था ब्रोमीन वाटर के साथ तो वो ऑक्सीडाइज होके देता है ग्लूकोनिक एसिड। दैट मीन्स कि जो सी एच ओ ग्रुप है वो सी ओ एच में ऑक्सीडाइज हो जाता है एंड इससे ये कंफर्म होता है कि इसमें एल्डिहाइड ग्रुप ही प्रेजेंट है, क्योंकि अगर कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट होता तो वो यहाँ पे ऑक्सीडाइज नहीं होता, एल्डिहाइडिक ग्रुप था तो ऑक्सीडाइज हुआ। ठीक है, तो आप इसमें इसको एक्सप्लेनेशन लिखोगे वर्ड्स में एंड देन रिएक्शन को मेंशन करोगे। सो देखो, Glucose on reaction with bromine water gets oxidized and yields gluconic acid as the product. This indicates that carbonyl group is present as an aldehydic group. ठीक है, अब रिएक्शन देखो, ग्लूकोज का जब रिएक्शन हुआ ब्रोमीन वाटर के साथ तो क्या हुआ, सी एच ऑक्सीडाइज हो गया सी ओ एच में, ग्लूकोनिक एसिड फॉर्म हो गया। ठीक है, यही रिएक्शन आपको लिखनी है। Now question number 11, write products obtained after hydrolysis of DNA. तो डीएनए के हाइड्रोलिसिस के बाद क्या-क्या मिलेगा, जो उसके मेजर कंपोनेंट्स हैं जिनसे मिलके डीएनए फॉर्म होता है। तो डीएनए किससे मिलके बनता है, क्योंकि डीएनए क्या है, एक न्यूक्लियोटाइड है, तो उसके अंदर शुगर होगा, बेसिस होंगे एंड और क्या प्रेजेंट होगा, एक पेंटोज शुगर और फॉस्फोरिक एसिड। सो जब डीएनए में पर्टिकुलरली पेंटोज शुगर प्रेजेंट होता है that is beta two D deoxyribose. तो जब हम डीएनए का हाइड्रोलाइसिस करेंगे तो हमें मिलेगा बीटा डी टू डीऑक्सीराइबोज, एक फॉस्फोरिक एसिड एंड चार bases adenine, guanine, cytosine and thymine. Okay, now question number 12, ये भी एक मल्टीपल क्वेश्चंस का मेंशन किया गया था जिसमें आपको एक पैराग्राफ दिया हुआ था और उससे रिलेटेड फिर आपसे क्वेश्चंस पूछे थे। इस तरह के क्वेश्चंस अब काफ़ी ज़्यादा आने लगे हैं क्योंकि पैटर्न चेंज हो गया एग्जाम का, है ना। सो क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। Organic compounds containing amine as functional group are present in a vivid variety of compounds, namely amino acids, hormones, neurotransmitters, DNA, alkaloids, dyes, etc. Drugs including nicotine, morphine, codeine and heroin, etc., which have physiological effects on humans, also contain amino group in one form or another. Amines are basic because of the presence of lone pair of electrons on nitrogen. Addition of nitrogen into an organic framework leads to the formation of two families of molecules, namely amines and amides. As chemistry students, we must appreciate the versatility of nitrogen. So, ये आपको एक जनरल पैराग्राफ दिया जिसमें नाइट्रोजन के कंपाउंड्स के बारे में बात की गई है, उससे रिलेटेड फंक्शनल ग्रुप कौन-कौन से हो गए, कहाँ कहाँ पे फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट है, किस किस कंपाउंड्स में ये यूजफुल होते हैं, ठीक है, अमीन्स में बेसिक नेचर क्यों शो होता है। अब ये उन्होंने सिर्फ एक जनरल पैराग्राफ मेंशन किया। अब जो क्वेश्चंस पूछे जाएँगे वो इन टर्म्स से रिलेटेड और जो आपने अमीन से रिलेटेड इस Biomoecules यूनिट में पढ़ा है वो क्वेश्चंस होंगे, ठीक है। सो देखते हैं first question, what are amino acid. Simple question है, अमीनो एसिड्स होते क्या हैं जब उसका हमने जिक्र किया है, ठीक है। तो अमीनो एसिड्स क्या होते हैं, वो प्रोटीन्स के बेसिक यूनिट होती हैं एंड इसके अंदर बोथ अमीनो एसिड की जो चेन होती है वो और कार्बोक्सिलिक एसिड की चेन होती है वो प्रेजेंट होती है। तो एक ही मॉलिक्यूल के अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप और अमीनो ग्रुप दोनों प्रेजेंट होते हैं। जैसे कि आप जनरल स्ट्रक्चर भी देख सकते हो, इसका जो जनरल स्ट्रक्चर है that is R C H N H two and C O H. Okay, second part, why are amino acids amphoteric. Amino acids amphoteric क्यों होते हैं? देखो, जो अमीनो एसिड्स होते हैं उनमें हमने अभी डिस्कस किया था एक क्वेश्चन में कि उसमें N H two group and C O H group दोनों प्रेजेंट होते हैं, उसी की वजह से वो एम्फोटेरिक नेचर शो करते हैं, क्योंकि जब वो सी ओ एच है तो वो प्रोटॉन को डोनेट कर सकता है, ठीक है, तो एसिड की तरह बिहेव करेगा। जब उसमें N H two group function कर रहा है तो वो बेस को, प्रोटॉन को एक्सेप्ट कर सकता है एंड बेस की तरह बिहेव करेगा। So it can react as both acid and base, इसीलिए हम इसको क्या बोलेंगे कि ये एम्फोटेरिक नेचर शो कर रहा है and it is a zwitterion. Clear?
Third question, give one point of difference between acidic and basic amino acid. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। एसिडिक अमीनो एसिड होते हैं, बेसिक अमीनो एसिड होते हैं, न्यूट्रल अमीनो एसिड होते हैं। न्यूट्रल अमीनो एसिड हम उनको बोलते हैं जिसमें एसिडिक और बेसिक ग्रुप्स इक्वल होते हैं, that is equal C O H group and equal number of N H two groups are present, ठीक है, किसी भी प्रोटीन में या किसी भी अमीनो एसिड में, ठीक है। एसिडिक अमीनो एसिड हम तब बोलते हैं जब उसके अंदर कार्बोक्सिलिक ग्रुप ज़्यादा प्रेजेंट होते हैं as compare to amino group, and उसी को हम बेसिक अमीनो एसिड तब बोलेंगे जब उसमें बेसिक ग्रुप यानी कि अमीनो ग्रुप ज़्यादा होते हैं as compare to carboxylic group. Okay, next part, what are essential amino acids. अब एसेंशियल अमीनो एसिड्स क्या होते हैं? देखो, अमीनो एसिड्स को हम दो तरह से क्लासीफाई कर सकते हैं, essential amino acids and non essential amino acids. Essential amino acids वो होते हैं जो हमारी बॉडी खुद से सिंथेसाइज नहीं कर पाती एंड हमें किसी एक्सटर्नल सोर्स जैसे फूड उसके थ्रू हमें उसे अपनी बॉडी में कंज्यूम करना होता है, ठीक है। तो उन्हीं को हम बोलते हैं एसेंशियल अमीनो एसिड्स। जो हमारी बॉडी खुद से, अ, प्रोड्यूस कर लेती है, हमारी बॉडी में नेचुरली वो प्रेजेंट होते हैं, उनको हम बोलते हैं नॉन एसेंशियल अमीनो एसिड्स, ठीक है। So amino acids which cannot be synthesized in the body and must be obtained through diet are called essential amino acids. Example, valine and leucine. Okay, last part है जी, name linkage formed when carboxylic end of one amino acid condenses with amino end of other acid. बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है। देखो, जब हम एक प्रोटीन चेन बना रहे हैं तो उसके अंदर अमीनो एसिड से जुड़ के बनती है। जब एक अमीनो एसिड दूसरे अमीनो एसिड से जुड़ता है तो वो कैसे जुड़ता है? कार्बोक्सिलिक एंड अमीनो ग्रुप से जुड़ता है, फिर अमीनो ग्रुप कार्बोक्सिलिक ग्रुप से जुड़ता है, इस तरह से चेन फॉर्मेशन होता है। सो, जब एक अमीनो एसिड का कार्बोक्सिलिक ग्रुप दूसरे अमीनो एसिड के अमीनो ग्रुप से जुड़ता है तो जो बॉन्ड फॉर्म होता है उसको हम बोलते हैं पेप्टाइड बॉन्ड या फिर पेप्टाइड लिंकेज। आप देखो एग्जाम्पल में, ये एग्जाम्पल है, एक अमीनो एसिड ने जब दूसरे अमीनो एसिड के साथ रिएक्ट किया तो देखो फर्स्ट वाले का सी ओ एच और एन एच टू ने रिएक्ट किया सेकंड वाले के, तो इसमें वाटर मॉलिक्यूल रिमूव हो जाता है, एक कंडेंसेशन रिएक्शन होती है, सी ओ ओ एच में से ओ एच निकल गया एंड एन एच टू में से एच रिमूव हो गया, एंड जो बचा वो बीच में क्या बॉन्ड बचा, सी ओ एन एच। इसी को हम बोलते हैं पेप्टाइड लिंकेज या फिर peptide bond. Okay, so biomolecules से रिलेटेड हमने काफ़ी सारे क्वेश्चंस डिस्कस किए। आई होप कि ये टॉपिक आपको क्लियर हो एंड बस आपको एक बार क्विक रिविजन वीडियो देखनी है, इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करना है, ये चैप्टर आपका बहुत अच्छे से प्रिपेयर हो जाएगा, ठीक है जी। इसके अलावा अगर आपको कोई क्वेश्चन ऐसा मिलता है जो आपको क्लियर नहीं हो रहा, उसका आंसर नहीं मिल रहा या कोई भी डाउट है, तो प्लीज़ आप उसको कमेंट सेक्शन में मेंशन कीजिए। Thank you so much.